अगर ये गलती नहीं होती तो पत्नी भानवी सिंह से नहीं अलग होते कुंडा के बाहुबली राजा भैया। 2 साल पहले ही राजा रानी की प्रेम कहानी में आ गया था तीसरा शख्स, लेकिन वो राज बना रहा। राजा भैया से ज्यादा दौलतमंद है पत्नी भानवी सिंह। पिस्टल, राइफल और बंदूक भी रखती है अपने पास। किसी भी राजा के लिए यह जरूरी होता है कि वो तलवारबाजी, घुड़सवारी और निशानेबाजी में अच्छा हो, तभी वो अपने राज्य को बचा सकता है। भदरी रियासत के राजा भैया को भी उनके पिता उदय प्रताप सिंह ने बचपन से ही एक राजकुमार की तरह पाला। घुड़सवारी हो या फिर विमान उड़ाना हो, निशानेबाजी हो या फिर बाहुबली वाला स्वैग, सब कुछ राजा भैया ने बनाया और खुद को साबित भी किया। सिर्फ 25 साल की उम्र में राजा भैया की शादी बस्ती रियासत की राजकुमारी भानवी सिंह के साथ हुई। उस दौरान राजकुमारी भानवी सिंह की उम्र सिर्फ 20 साल थी। बस्ती राजपरिवार की राजकुमारी भानवी सिंह जब भदरी रियासत की बहू बनकर आई तो यहां आने के बाद वो राजकुमारी से राजा की रानी बन गई। लेकिन किसी तीसरे की वजह से राजा रानी की ये प्रेम कहानी खत्म हो जाएगी, शायद ये किसी ने नहीं सोचा था। राजा भैया की शादी 1995 हुई। शादी के 2 साल पहले 1993 में ही वो विधायक बन गए थे। शादी के बाद राजा भैया राजनीति में बिजी हो गए और उनकी पत्नी भानवी सिंह ने बिजनेस शुरू किया। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक राजा भैया से भी ज्यादा संपत्ति उनकी पत्नी भानवी सिंह के पास है। साल 2017 के चुनाव में raghuraj pratapsingh ने अपने हलफनामे में कुल 14 करोड़ की संपत्ति का ऐलान किया था। इसमें 7.2 करोड़ की संपत्ति उनकी पत्नी के नाम थी, जबकि 6 करोड़ की संपत्ति राजा भैया के नाम थी। राजा भैया की पत्नी भानवी सिंह आभूषणों और हथियारों की भी बहुत शौकीन है। रिपोर्ट्स के मुताबिक उनके पास 4.5 किलोग्राम सोना, 10 किलो चांदी और 21 सोने के सिक्के हैं। जिस तरह से राजा भैया को विमान उड़ाने और घुड़सवारी करने का शौक है, उसी तरह से उनकी पत्नी भानवी सिंह को निशानेबाजी और अच्छे हथियार रखने का शौक है। बताया जाता है कि भानवी सिंह के पास करीब 1 लाख रुपए कीमत की एक पिस्टल है। इसके साथ ही वो अपने पास एक राइफल और बंदूक भी रखती हैं। राजा भैया और भानवी सिंह के 4 बच्चे हैं, 2 बेटे और 2 बेटियां। सब कुछ बहुत अच्छा चल रहा था। फिर 28 साल का रिश्ता खत्म करके राजा भैया क्यों अलग होना चाहते हैं, अब इसकी चलिए आपको कहानी बताते हैं। कुंडा के राजा रानी के बीच पिछले कुछ साल से रिश्तों में दरार आने लगी। राजा भैया का कहना है कि उनकी पत्नी उनके बच्चों की परवरिश भी अच्छे से नहीं करती और ना ही ससुराल में रहती है। रानी भानवी सिंह कुंडा की जगह दिल्ली में रहने लगी थी। बताया जा रहा है कि राजा भैया ने कई बार कोशिश की, लेकिन भानवी सिंह अपने ससुराल नहीं आई। परिवार और रिश्तेदारों ने भी दोनों को एक करने की कोशिश की, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। लेकिन इसी बीच एक तीसरे शख्स की एंट्री हुई, जिसकी वजह से दोनों के रिश्ते और भी ज्यादा बिगड़ गए।
The Shri property private limited company में भानवी सिंह और उनके देवर अक्षय प्रताप सिंह की हिस्सेदारी है। भानवी सिंह का आरोप है कि अक्षय प्रताप सिंह ने उनके फर्जी दस्तखत करवाकर करीब 30,000 शेयर अपने नाम करा लिए। इस मामले में उन्होंने देवर अक्षय प्रताप पर केस भी किया है। कहते भानवी सिंह को शक है कि अक्षय प्रताप सिंह ने राजा भैया के कहने पर ही ऐसा किया है। बात तब और भी ज्यादा बिगड़ गई जब राजा भैया ने खुलकर कहा कि इस मामले में हम पत्नी के साथ नहीं बल्कि अपने भाई अक्षय प्रताप सिंह के साथ खड़े हैं। कहते राजा भैया के इस बयान को सुनकर दोनों के रिश्ते में और भी ज्यादा दरार आ गई। भानवी सिंह को कहीं ना कहीं यह उम्मीद थी कि राजा भैया पति होने की वजह से उनका साथ देंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। मतलब रिश्ते तो पहले से खराब चल रहे थे, लेकिन अक्षय प्रताप सिंह वो तीसरे शख्स बने जिसकी वजह से अब राजा भैया और भानवी सिंह की कहानी तलाक तक पहुंच गई। क्योंकि भानवी सिंह भी बस्ती राजघराने की राजकुमारी है, राजा भैया से ज्यादा कमाती है और ज्यादा दौलतमंद है, इसलिए वो भी पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है। अगले 23 अप्रैल को दोनों के तलाक पर सुनवाई होनी है और इसी दिन राजा रानी हमेशा के लिए अलग हो सकते हैं। वैसे आपको क्या लगता है, क्या राजा भैया का तलाक होना चाहिए या फिर सुलह कर लेनी चाहिए? अपनी राय आप कमेंट बॉक्स पर लिखकर जरूर बताएं। युग युग के लिए रिपोर्ट।